नमस्कार प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हरियाणा के अंदर क्लर्क की नई वैकेंसी आई है उसके बारे में। ऑफिशियल नोटिस जो वेबसाइट पर आ गया है, कुल कितने पद हैं, उसमें जनरल के लिए कितने हैं और जो नया रिजर्वेशन दिया गया है सवर्णों को 10% ई डब्ल्यू एस उसके कितने पद हैं, बी सी ए के कितने हैं, बी सी बी के कितने हैं और कुल मिलाकर टोटल कितने पद हैं, कब से फार्म ऑनलाइन भरे जाएंगे, किस डिपार्टमेंट के अंदर ये वैकेंसी आई है क्लर्क की और क्या पूरा सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, इस वीडियो में आपको मैं सारी डिटेल देने जा रहा हूं। तो अगर आप हरियाणा के अंदर क्लर्क की नौकरी करना चाहते हैं या नौकरी का इंतजार कर रहे थे तो आप ये वीडियो अंत तक जरूर देख लीजिएगा। दोस्तों, आपके लिए कुछ न कुछ इस वीडियो में हेल्पफुल जरूर रहने वाला है। तो दोस्तों चलिए ज़्यादा समय खराब ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करें। दोस्तों तो दोस्तों मैं बता दूं, ये वैकेंसी KURUKSHETRA UNIVERSITY KURUKSHETRA के अंदर आई है, क्लर्क की पोस्ट है। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपके पास जो क्वालिफिकेशन वो कम से कम ग्रेजुएशन होनी चाहिए। अगर आप ग्रेजुएशन से कम हैं तो आप बेशक से ये वीडियो मत देखिए, लेकिन इसमें पूरा डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। देखिए, डेट ऑफ PUBLICATION है आपकी 3/3/2019, ठीक है। और जो ओपनिंग डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन की वो 9/4/2019 और क्लोजिंग डेट जो है आपकी वो 15/5/2019 है। और दोस्तों इसमें जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा उसमें कई फेजेस बनाए गए हैं। इसमें चार फेज बनाए गए। सबसे पहला जो फेज है उसमें आपकी टाइपिंग टेस्ट होगी, फेज़ टू में कंप्यूटर टेस्ट होगा, फेज़ थ्री में एप्टीट्यूड टेस्ट होगा और फेज़ फोर में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। तो कुल मिलाकर 100 मार्क्स रखे गए हैं। हर एक फेज़ को अलग-अलग प्रकार से डिवाइड किया गया। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, मैंने आपको बताया कब से फार्म भरे जाएंगे, लास्ट डेट क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस फेज़, अ, चार तरीके से आपका होगा। अब हम बात कर लेते हैं वैकेंसीज को लेकर। जनरल की सिक्सटी सिक्स वैकेंसी है, एससी की बत्तीस, बी सी ए छब्बीस, बी सी बी चौदह, ई डब्ल्यू एस अठारह, एक्स सर्विसमैन जनरल चौदह, एस सी चार, बी सी ए चार, बी सी बी छः, ई एस पी की भी अलग अलग, पी डब्ल्यू डी की भी अलग अलग वैकेंसी है। और दोस्तों इसमें लिखा हुआ है कि जो ये आपकी वैकेंसी है कम या ज़्यादा हो सकती हैं। देखिए टोटल एक सौ अट्ठानवे इसमें वैकेंसी है, जनरल की 66 है, ई डब्ल्यू एस की आपकी इसमें 18 वैकेंसी है। तो अगर हम बात करें फीस को लेकर, जनरल कैटेगरी के लिए बारह सौ रुपये फीस रहेगी, फीमेल के लिए छः सौ रुपये रहेगी और आपका जो रिजर्व कैटेगरी चाहे ई डब्ल्यू एस है, एस सी है, बी सी है, बी सी बी तो तीन सौ रुपये रहेगी। और male female P W D candidate के लिए नो चार्जेज आपके इसमें रहेंगे। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं एज की, एज आपकी 18 से 50 साल रहेगी। क्वालिफिकेशन आपके पास ग्रेजुएट होना चाहिए, मिनिमम क्वालिफिकेशन परसेंटेज इसमें कोई क्राइटेरिया नहीं रखा, सिर्फ आपके पास पासिंग ग्रेजुएट होनी चाहिए। और 10वीं या फिर हायर एजुकेशन में आपके पास एक सब्जेक्ट हिंदी या संस्कृत होना चाहिए। और आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो 30 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए। इंग्लिश के अंदर ही आपकी ये एलिजिबल होगी, हिंदी का इन्होंने ऑप्शन नहीं दिया। अब क्राइटेरिया ऑफ सिलेक्शन हम देख लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया था, फेज़ वन में टाइपिंग होगी, तीस मार्क्स उसके रखे गए हैं। फेज़ टू में कंप्यूटर एप्रिसिएशन और एप्लीकेशन टेस्ट होगा, बीस मार्क्स इसके रखे गए हैं। एप्टीट्यूड टेस्ट होगा तीसरे नंबर पर, तीस मार्क्स उसके रखे गए हैं। चौथे नंबर पर एकेडमिक क्वालिफिकेशन आपकी रहेगी, बीस मार्क्स उसके रखे गए। तो टोटल सौ मार्क्स में से आपका ये पूरा सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। तो दोस्तों ये मैंने आपको फुल डिटेल जो है इस भर्ती की बता दी, जो Kurukshetra के अंदर क्लर्क की निकली हैं, कब से फार्म भरे जाएंगे, लास्ट डेट क्या है, फीस क्या रहेगी, कैटेगरी वाइज वैकेंसी कितनी है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, आपको सारी डिटेल मैंने इसमें बता दी है। फिर भी अगर आपको किसी प्रकार का कोई डाउट है, क्वेरी है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें दोस्तों। तो इसी प्रकार की और भी वीडियो पाने के लिए जुड़े रहिए चैनल के साथ, जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। धन्यवाद दोस्तों।